कैसे होगा, क्या किरपा पाओगे आप, कोई किरपा नहीं पा सकते, जब तक माबाप की किरपा के पात्र नहीं बनोगे, तब तक इश्वर की किरपा के पात्र भी नहीं बनोगे, आएं, मिलकर के हाजरी लगाएं, फ्रेम से बोलें मात पिता गुरु प्रभु चर्णों में प्रणवत बारंबार हम पर किया बड़ा उपतार मात पिता गुरु प्रभु चर्णों में प्रणवत बारंबार कौन गौन उपकार मानता है जो उपकार माने वो एक ताली बजा के बताए अपने माबाप के नाम की कितनी जोर बजा सकता है उतनी जोर ताली एक दो देंगे जाँ चलिए अपनी अपनी मा के लिए ताली बजाओ कैसे बजाओगे माता ने जो कश्ट उठाया बोरिन कभी न जाए चुकाया उंगली पकड़ कर चलना सिखाया ममता की दिशी तल छाया जिन की गोद में फल करके हम कहलाते होशियार हम करकिया बड़ा उपकार मात पिता गुरु प्रभु चर्णों में प्रणवत बारंबार हम करकिया बड़ा उपकार कितना बड़ा काम करती है मा आज के टाइम में एक दो किनो का भाटा किसी को पेट में बांद के कह दे ना कि नो महीने गूम ले नो मिनिट नहीं गूम पाएगा और एक मा नो महीने एक बच्चे का भोज ढोलेती है पेट में एसी मा के लिए ताली बजवाई आपसे अपने बच्चों क्यों उंगली पकड़ कर चलना सिखाती है मा इसलिए ताली बजवाई आपसे लेकिन जितना महत हमारे जीवन में हमारी मा का है उतना का उतना महत हमारे बाप का भी हमारे जीवन में है एक ताली अपने बाप के लिए भी बजाईए ऐसे नहीं ताली बजे फिर ताली जैसे ही बजे एक साथ एक एक दो सुनो, अपने अपने पिता के लिए ताली बजाओ पिता ने हमको योगे बनाया कमा कमा कर अन्न खिलाया लिखा गुनवान बनाया जीवन पत पर चल ना सिखाया आप जानते हो दुनिया में हजारों बाप मिलेंगे आपको ऐसे जिसमें बाप को साइन करना नहीं आता लेकिन बेटा इंजीनियर है यह दुनिया में केवल एक बाप कर सकता है और कोई नहीं कर सकता इसलिए आपसे बाप के लिए ताली बजवाई जोड जोड अपनी संपती का बना दिया हकदार हम परगिया बड़ा उत्तार मात प्रता गुरु प्रभु चर्णों में प्रणवत वारंभार हम परगिया बड़ा उत्तार हम परगिया बड़ा उत्तार गुरु किस किस ने बनाए वे हैं जिनके गुरु है अपने गुरु के लिए ताली बजाना हाथ उठाके और जिनके गुरु नहीं है अपने माबाप के लिए दोनों हाथ उठाना उनसे अच्छा और उनसे सच्चा गुरु आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा कत्व ज्यान गुरु ने दर शाया अंधकार सब दूर हटाया धिर्दे में भगतिगा दीप जला कर हरी दर शन का मार्ग दिखाया एक मा आज करती है मेरा बेटा बड़ा होगा मेरे बुड़ापें की लाठी बनेगा ये और बात है कि लाठी मारने लग जाए बेटे लेकिन एक बाप को आस रहती है लेकिन एक गुरू एक गुरू अपने शिष्षे से कोई आस नहीं करता क्योंकि वो ये मानता है कि मेरे शिष्षे को मुझे भगवान से मिलाना है इसी लिए कहा कि गुरू गोविंद ओनों खड़े तो काके लागू पाए और बलिहारी गुरू आपने तो गोविंद दियो लगाओ ताली अपने अपने गुरू के लिए बिना स्वार्थ ही कृपा करे वो कितने बड़े हैं उदार हम पर दिया बड़ा उदार हम पर दिया बड़ा उदाकार हम पर दिया बड़ा उदाकार चलिए एक बार सब मिलकर गाएंगे मैं अपने माबाप के लिए गाती हूँ आप अपने माबाप के लिए गाएं और जो नहीं गारा जो अपने माबाप के नाम में गुड़ चोरी कर दे भगवान से फिर उसको कुछ मागने की जुरूत नहीं है कभी किरपा नहीं होगी एक बार सभी मिलकर की बोलेगे मात पिता कुरु प्रभुचरणों में प्रणवत बारंबार हम पर चिया बड़ा उपतार हम पर चिया बड़ा उपतार हम पर चिया बड़ा उपतार बोलिये गुरुवर भगमान की अपने अपने माता पिता की सचे दरबार की बोलिये लख दातार की ये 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 ये